दोस्तों स्वागत है आप सभी का apps point में। आज हम सीखेंगे keyboard में Typing Sound को कैसे ऑन करते हैं। जब भी दोस्तों हम टाइपिंग करते हैं तो आवाज़ नहीं आती है, तो आप चाहते हैं कि टाइपिंग करते समय आवाज़ आए, साउंड प्ले हो, तो ऐसी सेटिंग आप keyboard के लिए कर सकते हैं। ये सेटिंग करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर keyboard के अंदर ऊपर में एक यहाँ पर सेटिंग का आइकॉन मिलेगा। अगर आपको ऊपर में सेटिंग का आइकॉन इस तरह से दिखाई नहीं दे रहा है, इस तरह से ब्लैक दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आ, यहाँ पर इस तरह से दिखाई दे रहा है, तो आपको यहाँ पर एक एरो मिलेगा, आपको इस एरो पर क्लिक करना है, तो यहाँ पर आपको सेटिंग का आइकॉन दिखाई देगा। अगर आपको ये सेटिंग का आइकॉन नहीं दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री डॉट, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सेटिंग का आइकॉन दिखाई देगा आपको। तो कुल मिला के आपको keyboard की सेटिंग में आ जाना है, तो इस तरह से आपको keyboard की सेटिंग मिल जाएगी। लेकिन अगर आपको keyboard में इस तरह की सेटिंग नहीं मिल रही है तो फिर आपको क्या करना है, अपनी फ़ोन की सेटिंग में आ जाना है। फ़ोन की सेटिंग में आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे में एक सेटिंग मिलेगी, एडिशनल सेटिंग, आपको इसे ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर ऊपर में आपको एक सेटिंग मिलेगी लैंग्वेजेस एंड इनपुट, आप देख सकते हैं। ये सेटिंग अगर आपको एडिशनल सेटिंग में नहीं मिल रही है तो आपको ऊपर सर्च कर लेना है। ऊपर में यहाँ पर आप सर्च करेंगे लैंग्वेज, जैसे ही आप लैंग्वेज सर्च करेंगे तो यहाँ पर ऊपर में आपको लैंग्वेजेस एंड इनपुट की सेटिंग मिल जाएगी। आपको इस तरह से इसे ओपन करना है। यहाँ पर करंट keyboard, जो keyboard आपने सेट किया हुआ है उसका नाम आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो मैं यहाँ पर gborad यूज़ कर रहा हूँ तो यहाँ पर gborad लिखा हुआ है, ठीक है। अब ये करंट keyboard के नीचे लिखा हुआ है मैनेज कीबोर्ड्स, इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पर मैंने क्लिक किया, ये आ गया हमारा gborad, अब इस पर क्लिक कर देना है तो यहाँ पर keyboard की सेटिंग आ जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर आपको पहले नंबर पर एक सेटिंग मिलेगी प्रेफरेंस, आपको इस सेटिंग को ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आपको स्क्रॉल करते हुए आना है, तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी साउंड एंड की प्रेस, आपको इस सेटिंग को ऑन कर देना है। ये सेटिंग ऑन करने के बाद नीचे में आपको एक वॉल्यूम की सेटिंग मिल जाएगी, आपको इस पर क्लिक करना है। ये डिफॉल्ट पर सेट है, यानी कि ये अभी ऑफ है, आपको इसे बढ़ा देना है। आप यहाँ पर 50% कर सकते हैं या पूरा 100 कर सकते हैं। मैंने पूरा 100 कर दिया, इसे ओके कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ से हम बैक आते हैं और देखते हैं अब क्या होगा। यहाँ पर टाइपिंग करते वक्त साउंड प्ले होगा या नहीं, तो मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। तो आप देखेंगे Typing Sound यहाँ पर सुनाई दे रहा है। अगर आप इस साउंड को कम करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। आपको दोबारा से यहाँ पर सेटिंग में आ जाना है। जो वॉल्यूम है इसे आप अगर 50% कर देंगे तो वॉल्यूम कम हो जाएगा। यहाँ पर हम कर देते हैं इसे थोड़ा कम और ओके कर देते हैं। यहाँ से आते हैं बैक और आप यहाँ पर देखेंगे साउंड कम हो चुका है। तो इस तरह से दोस्तों आप keyboard के अंदर Typing Sound को ऑन ऑफ कर सकते हैं। अगर आपको ऑफ करना है तो दोबारा से सेटिंग में चले जाना है। यहाँ पर जो हमने ये सेटिंग ऑन की थी साउंड एंड की प्रेस की, ये सेटिंग को बंद कर देना है तो साउंड बंद हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं अब साउंड यहाँ पर प्ले नहीं हो रहा है। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए। वीडियो को शेयर कर दो व्हाट्सएप फेसबुक पर। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय।